नमस्कार दोस्तों, मैं Rahul Shastri स्वागत करता हूं आपका। अपने ज्योतिष सिखाने की श्रृंखला को जारी रखते हैं और बहुत ही सरल तरीके से कम शब्दों में आज हम चर्चा करेंगे वृषभ लगन के अंदर और राहु का प्रभाव। देखिए, वृषभ लगन का मतलब यह है कि दो अगर लगन में है, पहले भाव में दो, तो ये वृषभ लगन की कुंडली हुई। अब राहु बारह भाव में कहीं ना कहीं तो जरूर होंगे, किस तरह का प्रभाव देंगे सभी पर, सभी भावों में, यही मैं आपको बताने जा रहा हूँ। बहुत महत्वपूर्ण ये वीडियो है। राहु का आपने सुना होगा कि ज़्यादातर वो अपना शुभ फल देते हैं लगन में या राशि में, पर वृषभ लगन के अंदर कहीं कहीं वो राजयोग जैसा रिजल्ट देते हैं। बहुत फायदा जातक को हमने देखा अपने अपनी अपनी ज़िंदगी में प्राप्त करते हुए। वो कब होता है तो ये वृषभ लगन, तुला लगन, मिथुन लगन, कन्या लगन, इन लगनों में ज़्यादा, मकर और कुंभ लगन में भी, इन लगनों के अंदर राहु अपना ज़्यादा अच्छा प्रभाव देते हैं। खासतौर से वृषभ लगन के अंदर भी बहुत अच्छा प्रभाव देते हैं। तो बहुत ही सरल तरीके से कम शब्दों में इसके विषय में आज हम चर्चा करने जा रहे हैं। देखिए, राहु ग्रह के बारे में आपने सुना होगा कि राहु ग्रह का अपना कोई अस्तित्व नहीं होता, वो धड़ होते हैं, छाया ग्रह होते हैं, पापी ग्रह होते हैं, शॉर्टकट, धूल और पिशाच, छल, धोखा, ये सब उन सब चीज़ों के वो कारक होते हैं। पर ऐसा नहीं है, कुंडली में अगर वो कारक है तो अच्छे रिजल्ट भी देते हैं, जातक सिर्फ डिसिप्लिन से चले तो। लगन में अगर राहु है, वृषभ लगन के अंदर वृषभ राशि में बैठे हैं, तो वृषभ राशि में भी ऊंच के माने जाते हैं। कुछ ग्रंथों के अंदर वृषभ में, किसी में कुछ मिथुन के, पर वृषभ राशि में आप ये समझ लीजिए वो राजयोग कारक माने जाते हैं। लगन में बैठा, हालांकि जातक थोड़ा सा भ्रम में तो जरूर रहता होगा और शॉर्टकट से भी काम करने वाला होगा, थोड़ा सा हल्का सा छल भी उसके अंदर आ सकता है, पर अगर गुरु बहुत अच्छा है या गुरु दृष्टि डाल दे लगन पे तो फिर ऐसी भी कोई दिक्कत नहीं है। तो जिंदगी के अंदर दूसरे भाव में धनी होता है जातक, संतान के और भाग्य दृष्टि से फायदा और जिंदगी के अंदर उसको लाभ होते रहते हैं। और शुक्र बहुत अच्छा है तो जिंदगी के अंदर सभी प्रकार के सुख भी व्यक्ति भोगता है। यहाँ का राहु जातक को बहुत फायदा हो देगा। दूसरे भाव में अगर राहु है और मिथुन राशि में है, राहु बली है और बुध भी केंद्र त्रिकोण में बली है, तो निश्चित रूप से जातक धनी, अत्यधिक धनवान, अपनी वाणी से काम निकालने वाला। अब वाणी कैसी? वाणी जैसे पॉलिटिक्स की होती है, पॉलिटिशियन की होती है, ऐसी वाणी। तो अपनी वाणी से और बुद्धि से, त्रिक बुद्धि, तुरंत काम बनाने वाला। कभी कभी वाणी में थोड़ा कटास देखा जाता है और दांत में कीड़ा उसका हो सकता है, यानी दांत या जाड़ खराब हो सकती है। पर यहाँ का बैठा राहु भी अत्यधिक धनी, धन लाभ और सभी प्रकार के सुख व्यक्ति को देता है, ऑब्स्टेकल्स के ऊपर विजय, और कुंडली के अंदर निश्चित रूप से जातक को अत्यधिक लाभ और रोजगार की दृष्टि से बहुत फायदा मिलता है। तीसरे भाव में कर्क राशि में है तो यहाँ से चंद्रमा या कर्क राशि से संबंध बन जाए तो मानसिक रूप से परेशान जरूर करता है।
और यहाँ पे देखा जाता है कि पराक्रम करने के बाद उतने रिजल्ट नहीं मिल पाते। हालांकि दृष्टि समय पर पराक्रम के बाद जितना फायदा होना चाहिए उतना फायदा नहीं होता। थोड़ा जातक को देखा जाता है उदास, परेशान, छोटे भाई बहन मित्रों के साथ दिक्कत कभी नहीं बनती, और कभी कभी जो है हताश भी बहुत जातक बहुत जल्दी हो जाता है, शॉर्टकट से भी काम करना चाहता है। यहाँ का बैठा हुआ राहु जितनी मेहनत करता है उसके हिसाब से उसको उतने रिजल्ट मिलते हैं, यानी बहुत मेहनत के बाद तभी उसको रिजल्ट मिल पाएंगे। चतुर्थ भाव में अगर राहु है तो सिंह राशि के अंदर माँ के साथ थोड़े सा तनाव रहेगा जातक का। और कारक वृषभ लग्न में कारक होने के बाद भी क्योंकि शत्रु राशि में बैठे हैं तो मकान वाहन बनाने में यहाँ पे दिक्कत ही करेगा राहु। मानसिक रूप से उदास भी करता है जातक। सूर्य अगर खराब है तो पैतृक संपत्ति में भी दिक्कत करता है। राहु यहाँ पे बैठा बीपी को प्रॉब्लम बना देता है, रोजगार में अप्स डाउन करता रहता है और एक के बाद एक रुकावटें पैदा करता है, खर्चा बहुत पैदा कर देता है, व्यय बहुत कर देता है जातक के, और मानसिक शारीरिक भी राहु यहाँ पे पीड़ा देता है। छठे भाव में अगर राहु कन्या राशि में तो बहुत अच्छा फल देता है जातक को। आकस्मिक लाभ, शेयर बाजार, सट्टा, ऐसे में बुध भी अगर अच्छा है, बुध की भी कंडीशन देखनी होगी। बुध अगर अच्छा है तो शेयर बाजार सट्टा में ऐसा जातक पैसे लगाए तो निश्चित रूप से सफलता प्राप्त होगी, निश्चित रूप से। आकस्मिक धन लाभ बनता रहता है और जातक को जिंदगी के अंदर भाग्य पूर्ण रूप से उसका साथ मिलता है और धनी और साथ ही साथ रोजगार और लाभ की दृष्टि से बहुत अच्छा व्यक्ति, खुद समझदार और अपनी विवेक और अपनी बुद्धि से काम बनाने वाला, और जातक का भाग्यशाली, भाग्य भी उसका पूर्ण रूप से साथ देता है। छठे भाव में राशि राहु तुला राशि के अंदर कुछ फल अच्छे देगा, कुछ अशुभ देगा। अशुभ जैसे कि रुकावटें पैदा कर सकता है, पेट में डाइजेशन के लेकर दिक्कत करेगा, खर्चा बहुत करेगा, कोर्ट कचहरी में जाने के योग बन सकते हैं, मानसिक शारीरिक पीड़ा। फायदा ये देगा, आकस्मिक लाभ देगा, सुखों में थोड़ी बढ़ोतरी दे देगा, कभी कभी जो है एकदम से धन बन जाएगा। साथ ही साथ कुंडली के अंदर राहु की दशा अंतर्दशा के अंदर कहीं से भी जातक के स्रोत के योग बनते रहेंगे। सप्तम भाव में अगर राहु है वृश्चिक राशि में तो यहाँ पे वैवाहिक जीवन में निश्चित रूप से दिक्कत देगा राहु वृश्चिक राशि में। सोच विचार तौर तरीके दिक्कत, आपस में मतभेद, मानसिक तनाव, लड़ाई झगड़े, हो सकता है एक बार एंगेजमेंट टूटी हो, उसके बाद विवाह में भी दिक्कतें, इस तरह की दिक्कतें देता है। मंगल खराब है तो विवाह भी तोड़ देगा। अष्टम भाव में अगर राहु है तो निश्चित रूप से भाग्य का साथ ना मिलता हुआ रोजगार में दिक्कत, मानसिक शारीरिक चिंता, उच्च रक्तचाप, घबराहट, एंजाइटी और राहु की दशा अंतर्दशा जातक के लिए बहुत कष्टदायी होती है। धन की दृष्टि से, रोजगार की दृष्टि से, व्यवसाय की दृष्टि से, मानसिक शारीरिक दृष्टि से फायदा नहीं होता, दिक्कतें होती है जातक को। राहु अगर भाग्य भाव में है तो राजयोग मकर राशि में है और शनि की किस्मत भी, शनि की अगर दस स्थिति भी बहुत अच्छी है तो किस्मतशाली होती है, किस्मत बहुत साथ देती है जातक का, भाग्यशाली होता है और मेहनत करने के बाद निश्चित रूप से रिजल्ट मिलता है। जिस क्षेत्र में हाथ डालता है जातक को उसमें फायदा, रोजगार की दृष्टि से, भाग्य की दृष्टि से, पराक्रम की दृष्टि से, मानसिक शारीरिक दृष्टि से और साथ ही साथ जो है आकस्मिक लाभ की दृष्टि से जातक को बहुत फायदा होगा।
दसम भाव में अगर राहु है और कुंभ राशि में, तो यहाँ पे भी बहुत अच्छा फल देगा। तो रोजगार की दृष्टि से बहुत अच्छा है, समाज में मान सम्मान भी जातक यहाँ पे राहु देगा। अगर शनि की बहुत अच्छी स्थिति, शनि खुद भी बैठा है तो शरापित दोष नहीं देगा, बहुत अच्छा जातक को फायदा मिलेगा। सुखों में बढ़ोतरी मनाएगा, मकान वाहन बनाने में जातक को फायदा मिलेगा। धनी, धन के दृष्टि से अच्छा, सेविंग बहुत अच्छा कर पाएगा जातक। साथ ही साथ जो है कोई भी अगर समस्या होगी उसके ऊपर जातक विजय प्राप्त कर लेगा। वैवाहिक जीवन में थोड़ा सा तनाव जरूर देगा यहाँ पे। एकादश भाव में राहु अगर है तो अच्छा माना जाता है, पर मीन राशि में क्योंकि इतना फायदा नहीं देता, बट अगर गुरु की बहुत अच्छी स्थिति है तो यहाँ का राहु जो है जातक को देता है अत्यधिक धनी और करोड़पति भी देखा गया है, पर गुरु की स्थिति यहाँ पे बहुत अच्छी चाहिए। मित्र और दोस्तों से जब भी छल देगा अगर गुरु की स्थिति ठीक नहीं है। गुरु की स्थिति बहुत अच्छी है तो मित्रों से या फिर सगे संबंधित दोस्तों से, सगे संबंधित परिवारजन परिवारजनों से या फिर जो है बड़े भाई बहनों से जातक को अत्यधिक लाभ मिलता है। बारहवें भाव में राहु हानि करेगा, मानसिक पीड़ा देगा, शारीरिक कष्ट देगा, खर्चा बहुत होगा, हर चीज़ों में रुकावट देगा, कोर्ट कचहरी तक ला सकता है, मानसिक शारीरिक हानि देगा और नींद में भी दिक्कत जातक को यहाँ देगा। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल चैनल जरूर सब्सक्राइब करना। ये दशा, ये फल मिलेंगे राहु की दशा, महादशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा में। दोस्तों धन्यवाद।